Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Gynaset tablet के बारे में। Gynaset tablet के क्या uses होते हैं, किस कंडीशंस में doctor आपको ये टैबलेट का प्रिस्क्रिप्शन देते हैं और किन किन को ये टैबलेट लेनी चाहिए, किन को नहीं लेनी चाहिए, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, तो इन सभी बातों पर हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगी कि बिना doctor की सलाह के आपको कोई भी टैबलेट यूज़ नहीं करना है, क्योंकि सभी की अपनी अपनी कंडीशंस डिफरेंट होती है और आपकी कंडीशंस को देखने के बाद ही doctor आपको कोई भी टैबलेट प्रेस्क्राइब करते हैं। तो ये जो videos आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं सिर्फ आपके नॉलेज के लिए, इन्फॉर्मेशन के लिए ही प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो चलिए हम बात कर रहे हैं Gynaset tablet के बारे में। तो Gynaset tablet आपको उस कंडीशंस में दी जाती है जब आपके बहुत लंबे समय से आपके पीरियड नहीं आए हुए होते हैं या आपके irregular periods चल रहे होते हैं, आपको हार्मोन्स इम्बैलेंस की प्रॉब्लम होती है, आपके PCOD PCOS की प्रॉब्लम होती है, जिस कारण से आपके पीरियड रेगुलर नहीं होते हैं। और जो फीमेल्स कंसीव करना चाहती हैं, प्रेगनेंसी उनको नहीं हो रही है, बहुत लंबे समय से प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं और रीज़न ये होता है कि उनका पीरियड रेगुलर नहीं है। अगर आपका पीरियड रेगुलर नहीं है, दो दो तीन तीन महीने आपका पीरियड नहीं आया है, तो जाहिर सी बात है कि आपको कंसीव करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। पीरियड को रेगुलर करने के लिए, पीरियड को लाने के लिए doctor आपको Gynaset tablet देते हैं, जो कि आपको पाँच छः दिन तक आपको लेनी होती है और इस एक सुबह एक शाम लेनी होती है, या ये डिपेंड करता है कि doctor आपको कितने दिन के लिए प्रेस्क्राइब करते हैं। तो जब आप इस टैबलेट को लेते हैं उसके चार से पाँच दिन के अंदर ही आपको तुरंत पीरियड आ जाता है और इसके बाद doctor आपके अपना आगे का आपका प्रेगनेंसी का treatment स्टार्ट करते हैं। तो जब दो तीन महीने से लगातार आपके पीरियड नहीं आए हैं तो उसका एक सबसे बड़ा रीज़न होता है कि आपकी ओवरीज़ में जो एग हैं वो नहीं बन पा रहे होते हैं, क्योंकि जब आपके एग नहीं बनते हैं तो उनमें से कोई भी एग आपका रैप्चर नहीं होता है और आपके मेंसेस को डिस्टर्ब कर देता है। अगर आपकी बॉडी में हार्मोन्स इम्बैलेंस चल रहा है या आपकी ओवरीज़ में छोटे-छोटे से सिस्ट हो गए हैं, तो सिस्ट होने के कारण जो फॉलिकल्स होते हैं उन फॉलिकल्स के कारण आपका जो मंथली प्रॉब्लम होती है, मेंसेस होता है, वो डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि छोटे-छोटे सिस्ट जो होते हैं उन उस कारण से नेक्स्ट मंथ का भी पीरियड आपका डिस्टर्ब हो जाता है और जब वो पीरियड के थ्रू ब्लड बाहर नहीं आ पाता है तो वही दोबारा से जाकर के आपकी आपकी ओवरीज़ में सिस्ट का रूप ले लेता है। ये धीरे-धीरे करके बहुत सारी प्रॉब्लम्स इससे क्रिएट हो जाती हैं, जो कि आपको मैंने अभी बताया कि हार्मोन्स इम्बैलेंस के कारण ही होता है। और हार्मोन्स इम्बैलेंस आजकल बहुत ही नॉर्मल प्रॉब्लम हो गई है। दस में से छः फीमेल्स ऐसी हैं जिनका वेट गेन होता है, उनका हार्मोन्स इम्बैलेंस है, उनको थायराइड की प्रॉब्लम है, या अब उनके hair growth, body hair growth बहुत हो रहा है, पिंपल्स बहुत हो रहा है, तो अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम आपको बहुत ज़्यादा समझ में आती है तो आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। आप मैरिड हो या अनमैरिड हो, मेरा सभी के लिए यही सजेशन है, क्योंकि जब वो कंसीव करने के लिए प्लान करते हैं फिर उनका काफ़ी लंबा समय का treatment चलता है और वो कंसीव करने में उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। और ये जो मैंने आपको टैबलेट के बारे में बताया है, तो ये डॉक्टर आपको एक टैबलेट प्रेस्क्राइब कर सकते हैं, दो भी प्रेस्क्राइब कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि कितने टाइम से आपकी पीरियड में सो चुके हैं। तो उसके आधार पर जब आपका मेंसेस आ जाता है, मेंसेस आने के दूसरे या तीसरे दिन डॉक्टर आपको बुलाते हैं, अगर ज़रूरत पड़ती है तो वो आपका कुछ अल्ट्रासाउंड वगैरह भी करते हैं, और अगर नहीं ज़रूरत करती है तो वो आपको fertilitytreatment देना शुरू कर देते हैं। अब बिना मेंसेस के रेगुलर हुए या बिना पीरियड के आए आपका fertilitytreatment पॉसिबल नहीं होता है। बहुत से कमेंट्स मेरे पास आते हैं कि दो दो तीन तीन महीने से उनको पीरियड नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बार बार यही कहूँगी कि आपको अपने लिए, अपनी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा केयरफुल रहने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर जो फीमेल्स का एक नेचर होता है, फीमेल्स की बॉडी का एक नेचर होता है, अगर उनको मेंसेस नहीं आए हैं तो उसके पीछे भी कोई ना कोई रीज़न होगा, कहीं ना कहीं बॉडी में कोई ना कोई प्रॉब्लम चल रही होगी। तो जो फीमेल्स है उनका सबसे बड़ा सिग्नल होता है कि अगर उनके मेंसेस रेगुलर हैं, it means उनकी बॉडी में सारी चीज़ें ठीक चल रही हैं। लेकिन अगर मेंसेस आपके irregular हो गए हैं तो आपको तुरंत ही उसका ध्यान देना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी फीमेल्स ऐसी हैं जिनको कंसीव करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। कुछ ऐसी हैं जो बहुत ही अवेयर हैं, जल्दी जज कर जाती हैं, जल्दी समझ जाती हैं, तो जल्दी डॉक्टर से कंसल्ट कर लेती हैं, और कुछ थोड़ा सा भाग्य के भरोसे या थोड़ा सा लापरवाही में बैठे रहते हैं तो बाद में बहुत उनको प्रॉब्लम आती है। तो फ्रेंड्स, I hope मैंने आपको ये जो बताया है gynaset tablet के बारे में, अगर आप इसको लेते हैं और आपको थोड़ा बहुत कुछ इसके side effects भी समझ में आएंगे, तो side effects जैसे आपको नोज़िया हो सकता है, आपको हेडेक हो सकता है, आपको हल्का फुल्का बॉडी में भी पेन हो सकता है, वॉमिटिंग जैसा भी आपको फीलिंग आ सकती है। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं होती है। और हाँ, जब आपके मेंसेस आते हैं इस टैबलेट को लेने के बाद तो काफ़ी खुल कर के आते हैं, काफ़ी अच्छे ठीक से आपके मेंसेस आते हैं। इसमें सिर्फ हार्मोन्स का ही बैलेंस बनाया गया है, जो फीमेल सेक्स हार्मोन होते हैं एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। तो मेनली जब फीमेल्स में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है, जो कि फीमेल सेक्स हार्मोन्स होते हैं, ये फीमेल्स की बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। जब इनका बैलेंस बिगड़ जाता है तभी फीमेल्स को पीरियड नहीं हो आते हैं। तो ये जो एक कॉम्बिनेशन है gynaset tablet का, नॉरेथिस्टेरोन जो हार्मोन्स है, ये एक आपको आपका जो हार्मोन्स है उसके लेवल को बराबर करता है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स को बराबर करता है। ये एक प्रकार से आपको उसके सब्स्टिट्यूट के रूप में दिया जाता है। आपके फीमेल्स के जो प्रोजेस्टेरॉन्स हार्मोन्स होते हैं उनके लेवल को बढ़ाने के लिए दिया जाता है, जिससे उनकी जो मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाए और कंट्रोल हो सके। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपको ये जानकारी यूज़फुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे आने वाले और भी यूज़फुल videos की अपडेट आपके पास तक पहुंचती रहे और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा।